Then अभी मैं फाइनली अपना youtube एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। Then मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ अपना Channel का नेम। मेरा Channel का नेम है Adarsh kumar. अभी मैं यहाँ पर सर्च कर देता हूँ। Then अभी आप यहाँ पर देखेंगे कि मेरा जो Channel का वीडियो है वह यहाँ पर चला आता है। जैसे आप देख सकते हो नंबर वन यहाँ पर वीडियो आ रहा है, then यहाँ पर नंबर टू भी वीडियो आ रहा है, नंबर थ्री भी वीडियो आ रहा है, नंबर फोर्थ भी वीडियो आ रहा है। गाइस तो होता क्या है कि जो भी न्यू यूट्यूबर होते हैं उनका Channel जो है वह सर्च में नहीं आता है और उनका Channel सर्च में नहीं आता है तो उन पर एक फ्रेश YouTube Channel है बट मेरा Channel youtube सर्च में नहीं आ रहा है, इसका क्या कारण है? तो गाइज don't worry, आपको यहाँ पर घबराना नहीं है। मैं आपको बताऊंगा youtube का एक यहाँ पर सेटिंग होता है जिसे इनेबल करने के बाद आपका Channel जो है वह हंड्रेड परसेंटेज youtube सर्च में आएगा। तो गाइज आपको करने के लिए सिंपली आपको अपने फ़ोन के क्रोम एप्लीकेशन को ओपन करना है। Then आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है स्टूडियो डॉट कॉम, ठीक ना, स्टूडियो youtube डॉट कॉम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। Then जब आप यहाँ पर टाइप करके सर्च करोगे उसके बाद आपका जो Channel का जो डैशबोर्ड है वह आपके सामने ओपन हो जाएगा। जैसे अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हो यहाँ पर ओपन हो गया है। तो गाइज यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा जूम करके, जिससे आप सही से देख सकते हो। जब आपका वीडियो एक लाइन से सीरियल बाय सीरियल इस तरह का आप अभी स्क्रीन अपने क्रोम में जब आप देखेंगे तो आपको सिंपली यहाँ पर जूम कर देना है और जूम करने के बाद आपको ऊपर स्क्रॉल कर देना है, ठीक ना। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, आप ध्यान से देखना, आपको सेटिंग का ऑप्शन, ऑप्शन जो है वह मिल जाता है। आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर एक बार आपको क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आपको टू नंबर में एक Channel का ऑप्शन आता है, तो सिंपली आपको Channel वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then आपको यहाँ पर कीवर्ड का एक ऑप्शन आता है, आपको कीवर्ड में आपको अपने Channel का नेम लिखना है। जैसे अभी मैं जूम करके आपको हाईलाइटेड करके दिखाना चाहता हूँ। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा Channel का नेम है आदर, Adarsh kumar. Then उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म में भी लिखा हूँ Adarsh kumar. उसके बाद जो भी टॉपिक से मेरा वीडियो रिलेटेड है, जो भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो मैं अपने Channel पर लाता हूँ, जैसे youtube से रिलेटेड, तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर youtube ट्यूटोरियल इन हिंदी, यह भी मैंने कीवर्ड में लगाया हूँ, जिससे मेरा वीडियो भी रैंक करता है और मेरा Channel जो है वह youtube सर्च में आता है। तो यदि आप यह काम नहीं किए हैं तो आपको करीबन यहाँ पर बारह से तेरह जो कीवर्ड है वह आपको यहाँ पर लगाना है, ठीक है ना। आप यहाँ पर पाँच सौ वर्ड तक जो है लेटेस्ट आप कीवर्ड लिख सकते हो, जो आपका Channel से रिलेटेड होगा, जिस टॉपिक पर आप वीडियो बनाते हो उससे रिलेटेड होगा। आप सभी बात यहाँ पर लिखिए। यदि आपका मेरा Channel का है नेम है Adarsh kumar, तो मैं आदर्श भी टैग में लगाया हूँ और मैं कुमार भी लगाया हूँ। यदि आप इस तरह से घुमा फिरा कर अपने वीडियो से रिलेटेड आप कीवर्ड अगर आप डालते हो, उसके बाद आपका Channel जो है वह हंड्रेड परसेंटेज यहाँ पर आपका youtube सर्च में आएगा। और यहाँ पर कीवर्ड भी लगाने का तरीका है, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर मैं आदर्श लिखता हूँ, ठीक ना। तो आदर्श लिखने के बाद यहाँ पर आपको कॉमा दे देना है, तभी यह जो कीवर्ड है वह सपोर्ट करेगा, ठीक ना। तो आपको ऐसे करके आपको अपने Channel के बारे में लिख देना है। देन जब आप इतना काम कर देंगे तो ऊपर आपको एक सेव का ऑप्शन होगा, ठीक ना। अभी आपको यहाँ पर एक सेव का ऑप्शन मिलेगा, अभी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो। देन आपको क्या करना है, सेव का ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। देन आपका जो है सो यहाँ पर चैनल कीवर्ड अप्लाई हो जाएगा। जस्ट आधा घंटा बाद आप अपने चैनल को youtube पर सर्च करना, आपका चैनल जो है वह रैंक करेगा। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा, जानकारी अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। youtube का टेक्निकल वीडियो देखने के लिए मुझे फॉलो ज़रूर कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद बॉस।